YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा व कामना करता हूं आप सभी भाई बहन ठीक होंगे, बेहतर होंगे। haryana सरकार आज बड़े तीन महाधमाके हुए हैं। आज 12अप्रैल 2023। साथियों, ID का बड़ा धमाका इसमें किया गया है। नया पोर्टल वेरिफिकेशन का ID को लेकर खोल दिया गया है। अब घर बैठे आप वेरिफिकेशन कर सकते हो। और दो अन्य धमाके बम्पर खुशखबरी देने वाले वो धमाके हैं, तो विस्तार से चर्चा करेंगे। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। haryana फैमिली ID हो, haryana बीपीएल राशन कार्ड हो, haryana में केंद्र सरकार की योजना हो, haryana में केंद्र सरकार से जुड़ा छोटा बड़ा ऐसा कोई भी सूचना हो या जानकारी हो जिसका लेना देना आपसे हो, जो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपको फायदेमंद हो, तो साथियों वो सभी अपडेट सबसे पहले सटीक व विश्वसनीय देने का काम करते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अधिक हौसला व हिम्मत मिले। सब्सक्रिप्शन एक नंबर होता है भाइयों बहनों, जो एक यूट्यूबर को मोटिवेट करने का काम करता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले अब haryana की सभी अट्ठासी शहरी निकायों की जो प्रॉपर्टी ID है उसका जो डाटा होगा पोर्टल पर उपलब्ध, और जो है शहरी स्थानीय निकाय मंत्री ने प्रॉपर्टी ID वेरिफिकेशन पोर्टल जो है लॉन्च कर दिया है। ये आप चंडीगढ़ में देख रहे होंगे। हिसार के माननीय विधायक ये कमल गुप्ता जी शहरी एवं स्थानीय निकाय मंत्री हैं और इनकी रिपोर्ट परफॉर्मेंस इनकी इतनी बेकार रही है। इसकी और कलायत से कमलेश ढांडा की उनकी सीएम चीफ जो उनकी मिनिस्ट्री की कुर्सी है वो जाने वाली है लगभग। तो साथियों वो कभी दोबारा बात करेंगे जब मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। साथियों यो जो है आप देख सकते होंगे अधिकारियों के साथ इस पोर्टल का लॉन्च किया गया है। ये साथियों जो शहर haryana प्रदेश के अंदर जितने भी कस्बे शहर है, उनकी जितनी भी जमीन है, जितनी भी प्लाट हैं, उनकी जैसे व्यक्ति की इंसान की ID होती है आधार कार्ड, उसी तरह उन जो है जमीनों की उन प्लाटों की जो है एक ID जारी कर दी है। और ID जो है ये कैंप लगाए गए, ये जारी की गई, लगभग एक डेढ़ साल से प्रोसेस चल रहा है, क्योंकि शहरों की प्लाटों में प्रॉपर्टी में बड़ा झगड़ा होता है, किसी के नाम की किसी को भेजी, किसी के नाम किसी भेजी। यो जो ID है एक फैमिली ID की तरह एक ID है, वो नंबर डालते ही पूरा रिकॉर्ड वो दिखा देगी कि भाई ये जमीन किसके नाम, ताकि घोटाला ना हो। अब इसी तरह गांव में भी प्रॉपर्टी ID बनने का काम शुरू होगा। आपके किलों का, आपकी प्लाटों का गांव में भी ये जो है बहुत बड़े स्तर पर ये होगा। पहले शहरों को फ्री होते। तो साथियों haryana के शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कोमल गुप्ता ने कहा कि सीएम के नेतृत्व में सरकार haryana के हर शहर को साफ सिटी, सेफ सिटी बनाने के लिए अग्रसर है। यहाँ फिर इन्होंने पूरा बताया है कि जो प्रॉपर्टी ID है वो अब घर बैठे अपनी वेरिफिकेशन करवा लेना, जो भी कमी आपकी ID के अंदर रही है अपनी जो है वो कमी सुधरवा लें, कार्यालयों के चक्कर ना लगाएं। दूसरा बड़ा धमाका ये हुआ, ये बम्पर खुशखबरी है और ये राहत देने वाली खबर है। किसानों को बड़ी राहत, 80% तक बंदरंग गेहूं भी खरीदेगी सरकार।
यानी आपका जो गेहूं है, यदि उस गेहूं के एक दाने का पांच में से चार हिस्सा भी खराब हो चुका है, बदरंग हो चुका है, तब भी अगर उसमें एक हिस्सा भी सही है ना, पांच में से इतना बड़ा मान लो एक दाना तो इतना सा होता है, इतना बड़ा दाना है, और इसका यदि इतना हिस्सा भी खराब है और इतना ही इसका सही है, इतना सा मामूली सही सही है, तब भी सरकार आपका उस गेहूं को खरीदने का काम करेगी। तो दोस्तों 18% तक सिकुड़ा और टूटा दाना भी बिकेगा और खरीद मानकों में भी छूट होगी। एक वैल्यू टैक्स जो है, वैल्यू कट जो है केंद्र सरकार ने लगाया था, हरियाणा सरकार जो है वैल्यू कट किसानों से भुगतान नहीं करवाएगी। प्रदेश सरकार ने कहा है कि हम ये जो कट है ये कट खुद भुगतेंगे, अपने किसान बहनों भाइयों के लिए नहीं भुगतने देंगे। सरकार के इस फैसलों को लेकर वैल्यू कट जो इन्होंने लगाया था, इसको लेकर बहुत बड़ा विरोध हुआ था, क्योंकि बत्तीस रुपए का जो है कट चला जाता है एक क्विंटल पर वैल्यू कट, तो बत्तीस रुपए का कट चला जाता था। तो इस वजह से सरकार को जो है आगामी चुनाव भी देखना, तो सरकार ने जो है किसानों की नाराजगी को देखते हुए प्रदेश सरकार ने कहा कि भाई सेंटर ने लगाना था ठीक है लगा लिया, लेकिन हम अपने पास से भुगतेंगे, आपसे एक पैसा भी नहीं करेंगे। और भाई तीन से पांच दिनों में आपका इक्कीस सौ पांच रुपए जो है सरकारी गेहूं कहीं जो बोली इक्कीस सौ पच्चीस, तो साथियों यो आपका जो है तीन से चार दिनों के अंदर आपकी बिक्री का आपके खाते में यो पैसा आ जाएगा। तो और एक और बड़ा धमाका आपको दिखा देते हैं, यो भी खुशखबरी है। सिकाई मेट की एक रिपोर्ट आती है, परसों रिपोर्ट वो आती है, और उसमें हरियाणा के अंदर जो आगामी मानसून है, आगामी जो गर्मी आने वाली है या फिर आगामी जो धान की पैदावार या खेती होगी, उसको लेकर कहा था कि हरियाणा में आगामी जो सूखा घोषित होगा, मानसून नहीं होगा, यानी बारिश बहुत कम रहेगी, ना के बराबर रहेगी। और ये उत्तर भारत की उन्होंने जिक्र किया था, एक रिपोर्ट उन्होंने जो है पेश की थी कि भाई उत्तर भारत सूखा रहेगा, यानी बहुत बड़े हालात जो है रहने वाले हैं। जब मानसून में ही बारिश नहीं होगी, जून जुलाई में जब बारिश नहीं होगी, अगर सितंबर अगस्त में, तो खेती तो होगी ही कहाँ से भाई, उन दिनों में तो बारिश पे निर्भर रहता है किसान। तो साथियों अब जो है एक नया अनुमान आया है, मानसून आपका सामान्य रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। हरियाणा में सामान्य से कम वर्षा रहेगी, लेकिन उतनी भी कम वर्षा नहीं रहेगी जिससे आपकी फसलें ना हो पाए। बढ़िया तरीके से फसल होंगी, फसलों को नुकसान नहीं होगा, ये पक्का है, ये पक्का है। तो साथियों ये तीन बड़े धमाके थे जो विस्तार पूर्वक हमने आपको दिए हैं। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी, उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। Channel subscribe.